कि मचल है अभी पूरा ही मचल हरा भरा होना स्टार्ट हो चुका है अब देख रहे हैं मेरा व्लॉक्स तो आज का व्लॉक्स पहुंच आप लोगों को अपने ही मचल की जो हर्याली है वह दिखाऊंगा क्यूंकि अभी सर्दियों का मौसम था तो हर्याली थोड़ी कम थी क्यूंकि पेड़ों पर उतनी पत्य नहीं थी फूल नहीं थे अब गर् आप ह 그래요 यह रहे होने लगए है उस तरफ सारे में जहां विख आप आप की नजर जा रही है पूरा का पूरा हरा हाम होन फूल आने लगे हैं मतलब कि बहुत सारी चीजे पहाड़ों में अब स्टार्ट हो चुकी है कह सकते हैं आप जीवन स्टार्ट हो चुका है पहाड़ों में भी तो अभी मैं रेडी हो चुका हूं मैंने अभी कॉलिज आना है मेरे एक्जाम है वो भी हो चुके है जो मेरे मिटर में थे भी लगे व आपने जो सुराउंडिंग में जितना घुमा पाऊंगा अच्छी चीजी आपको दिखाऊंगा कि हर्याली कितनी जाद हो चुकी है मनलब कि पहाड आपको मैं पूरा एक्स्पोर करा दूँगा कि आपका मन करें कि भाई में काश हम भी होते तो चलते हैं भी फिलाल कॉलिज क तो मिलता हम आप साकी वीडियो में और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और वीडियो अच्छी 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 पूरा ही मचल हरा भरा होना स्टार्ट हो चुका है क्यूंकि मार्च से ही हर्याली स्टार्ट हो जाती है हमारे ही मचल में डिरेक्ट ही कॉलिज आया जैसी में आपको बताया था कॉलिज गया आपने कुछ शॉर्ट लेखियोंगे कॉलिज के तो वहां गया और सिदही में व वहलोडनीमचल जो अभी बन चुका है वह असा सरद्यों में था नहीं कि हर पेड़ पर हर्शम्पत्या आने इस्टार्ट हो चुकि और जो फूल है फूल भी किसी च्लूंटर्ट्टि में थिखाता हो और व्यूभ दिखाता अधानी चीजे आहिंनी आपक सिनेवाटिक चाकीजी कर दो ऑता कि रुब झाल यह वही पेड़ है जो कभी बेजान से नज़र आते थे पर आज इन पेड़ों में जान आनी स्टार्ट हो चुके है मैंने पहले भी वीडियो बनाई है इन पर अपने खेत में काम करते हुए तो उस वक्त आपने देखा हुआ कि जो पेड़ है पेड़ पूरी तरह से स्टार्ट हो चुके है और इनी फूलों में कभी से भी लगेगी तो कह सकते है कि हमारे हिमचल में जीवन स्टार्ट हो चुका है और जीवन सबसे बड़ा हमारा जो जीवन है वो हर्याली है हमारे जो हिमचल में है हिमचल इसलिए जाना जाता है अपनी हर्याली के लिए पे पेड़ बिल्कुल एकदम कह सकते हैं आपकी खिल खिला उठेया है तो मैं अभी अपने खेत में टहल रहा हूं और जितना सकून मुझे यहां आकर मिल रहा है इस टाइम तो मैं को शायद कहीं ऐसा सकून ना मिल सकता था और शायद इना कभी मिलेगा क्योंकि यहां पर इतनी शांती है चीडिया चहचा रही है और जो फूल है पेड़ पर फूल लगे वे है उनसे जो खुश्बू आ रही है हलकी सी खुश्बू आ रही है उसको मैं सिर्फ महसूस कर पा रहा हूं और शांती बिल्कुल चारो तरफ बिल्कुल शांती है कोई कुछ आवाज नहीं सिर्फ चीडिया के चहचाने की आवाज आ रही है तो मैं अभी अपने जो खेत है उसके कॉर्नर पर खड़ा हूं तो अब जा रहा हूं मैं अपने वापस जो घर है घर के उर तो मैंने आप लोग को इस व्लॉग में दिखा है कि जो हमारे हमचल में है हमारे पहाड है पहडो में जो हर्याली है जो जीवन है वो दूबारा से स्टार्ट हो चुका अप शाम हो चुकिया काफी 6 बच चुक है तो मैं अब घर के और जा रहा हूँ तो आप लोग कोई और वीडियो कैसी लगी जुरूर बिताएगा और चैनल पर नहीं है तो चैनल को भी सब्सक्राइब जुरूर कीजेगा यहां तक आप ने वीडियो देख लिए तो लाइक भी जुरूर कीजेगा और जल्दी मुलूगा आपसे तब तक के लिए बाइ